तो जय हिंद बच्चों, लेकर आ चुका हूँ मैं आप लोगों के लिए एसिड बेसिस एंड सॉल्ट्स का एक नेक्स्ट वीडियो, जहाँ पे आज हम डिस्कस करने वाले हैं बेस के बारे में। तो लास्ट वीडियो में ऑलरेडी मैंने आप लोगों को एसिड्स के बारे में सब कुछ क्लियर करवा दिया है, ठीक है। तो चलिए आज अपना जो टारगेट है बेस को कंप्लीट करने का, उसे हम कंप्लीट कर लेते हैं। तो सबसे पहले बता दो, जो बेसिस होते हैं वो बिटर इन टेस्ट होते हैं, मतलब कड़वा होता है, ठीक है ना। अब धीरे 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 आपको एग्जाम्पल्स के साथ पता चलेगा कि क्या होते हैं बेसिस डिटेल में। तो आगे देखिए इसमें क्या, क्या कहा जाता है। कहा जाता है बेस जो होता है एक ऐसा सब्सटेंस होता है, एक ऐसा सब्सटेंस होता है जो क्या करता है, कंबाइन होता है हाइड्रोनियम आयन के साथ, और उसके बाद आपको दो चीज मिलेंगे, एक सॉल्ट और एक वाटर, ठीक है। अब देखिए हाइड्रोनियम आयन जो होते थे वो एच थ्री ओ पॉजिटिव होते हैं, एच थ्री ओ पॉजिटिव होते हैं, जो कि एसिडिक कैरेक्टर को रिप्रेजेंट करता है। समझ में आ रही है बात? एसिडिक कैरेक्टर को रिप्रेजेंट करता है। अगली वीडियो में हम इसके बारे में और भी डिटेल में बात करेंगे, जहां पे पीएच की वैल्यू बात करेंगे, वहां पे जितना ज्यादा हाइड्रोनियम आयंस होंगे उतने ज्यादा एसिडिक कैरेक्टर को देखने को मिलेगा। तो एसिडिक कैरेक्टर के साथ अगर हम एक ऐसे सब्सटेंस को ले आए जो सॉल्ट और वाटर देता हो, मतलब हंड्रेड परसेंट वो जो चीज होगा उसे वो बेस होगा, क्योंकि आप लोगों ने पढ़ा है, अ, एसिड और बेस, नहीं पढ़ा है तो समझ लीजिए, याद कर लीजिए अब कि एसिड और बेस जब भी मिलेंगे तो आपको उस रिएक्शन को न्यूट्रलाइज होते हुए आपको देखने को मिलेगा, जो कि वैसे ये वाला रिएक्शन मैंने आप लोगों को एसिड में करवाया हुआ है, ठीक है ना, लास्ट वीडियो में। एसिड बेस मिलते हैं तो आपको सॉल्ट और वाटर मिलता है, है ना, न्यूट्रलाइ-, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन के नाम से ये जाना जाता है। कुछ एग्जाम्पल्स अभी और नीचे मैं आप लोगों को देने वाला हूँ और ज़्यादा अच्छे से अंडरस्टैंडिंग होने के लिए। सबसे पहले देखिए जो बेसिस होते हैं वो या तो वो मेटल ऑक्साइड्स हो सकते हैं या तो वो मेटल हाइड्रोक्साइड्स हो सकते हैं। अब मेटल ऑक्साइड का मतलब sodium oxide, magnesium oxide, calcium oxide, इस टाइप से आपके पास देखने को मिलेगा। वहीं पर अगर आपके पास मेटल हाइड्रोक्साइड्स की बात करते हैं तो sodium hydroxides, potassium hydroxides, calcium hydroxides, magnesium hydroxides, आगे एक्सेट्रा एक्सेट्रा आप लगा, लगा सकते हैं। कहने का मतलब ये कि जितने भी मेटल होते हैं उसके साथ हाइड्रोक्साइड्स हो या फिर उसके ऑक्साइड्स हो, इन सबको ही हम बेस के नाम से जानते हैं, और यही आपके पास एग्जाम्पल है बेस के। समझ में आई बात इतनी? डन है। अब देखिए कुछ एग्जाम्पल्स लिख दिए। ये रहा आपके पास बेस, ये रहा आपके पास एसिड। जब हम दोनों को मिला देंगे तो क्या मिलेगा आपको, ये रहा सॉल्ट और ये रहा वाटर, है ना, सॉल्ट वाटर। बैलेंसिंग आप देख लीजिएगा, बैलेंस नहीं करा मैंने, वैसे ये बैलेंस ही है। दूसरा आपके पास कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और ये, अ, सल्फ्यूरिक एसिड, तो ये हो गया आपके पास बेस और ये हो गया आपके पास एसिड। तो एसिड बेस मिलेगा सॉल्ट, अ, ये, अ, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, कॉपर नहीं, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है, ठीक है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और सल्फ्यूरिक एसिड, तो ये कैल्शियम सल्फेट और वाटर निकाल कर दे देगा, सॉल्ट एंड वाटर, ये सॉल्ट है और ये वाटर है। समझ में आ रही होगी बात? डन है, ओके। तो बेस तो आपको समझ में आ गया, लेकिन अब समझाते हैं एक पर्टिकुलर टर्म जिसका नाम है अल्कली, ठीक है ना, अल्कलीज। अभी अल्कली जो होता है वो थोड़ा सा डिफर करता है बेस से, मैं समझाता हूं कैसे।
देखिए सबसे पहले अल्कलीज में क्या लिखा है, इसमें कहा जाता है the bases which are water soluble called alkalis. मतलब ऐसे बेस, बेस तो है ही नो डाउट, लेकिन उन बेसिस में से कुछ ऐसे पर्टिकुलर बेस होते हैं जो वाटर सॉल्यूबल होते हैं, जो पानी में घुल जाते हैं। समझिए चीजों को, जो पानी में घुल जाते हैं, ठीक है ना, पूरी तरह मिक्स हो जाते हैं, उनको हम क्या कहते हैं, अल्कली के नाम से जानते हैं। उनको हम अल्कली के नाम से जानते हैं, पानी में, अ, मिल जाते हैं, घुल जाते हैं, ठीक है ना, जो पानी में मिल घुल जाते हैं उनको हम क्या कहते हैं, सॉल्युबिलिटी है ना, सॉल्युबल हो जाते हैं, उनको हम क्या कहते हैं, अल्कलीज के नाम से जानते हैं। अब समझिए, सोडियम हाइड्रोक्साइड हो गया, मेटल हाइड्रोक्साइड है, ये भी मेटल हाइड्रोक्साइड है, ये भी मेटल हाइड्रोक्साइड है, ये ऑक्साइड है, ये ऑक्साइड है, ये हाइड्रोक्साइड है, तो ये, ये जितने भी होते हैं, मेटल हो गया, हाइड्रोक्साइड, मेटल ऑक्साइड हो गया, या फिर, अ, मेटल हाइड्रोक्साइड्स हो गया, जो कि अभी हमने आपको यहाँ पे एग्जाम्पल दिया, ये वाले, ये वाले सारे, तो ये तो बेस होते ही होते हैं नो डाउट, और वही मैंने यहाँ पे लिखा है, वही तो है। देखिए ये सारे sodium hydroxide, potassium hydroxide, this is called ammonium hydroxide, copper oxide, magnesium oxide, और ये आपके पास आयरन हाइड्रोक्साइड। अब ये जितने भी मेटल ऑक्साइड और मेटल हाइड्रोक्साइड्स होते हैं वो तो बेस होते हैं नो डाउट, बट सर अल्कलीज तो वाटर सॉल्युबल वाले हैं, तो क्या ये सारे वाटर सॉल्युबल हैं? नहीं। देखिए यहाँ पे लिखा है ये सारे के सारे are bases, but sodium hydroxide, potassium hydroxide and ammonium hydroxide, ये तीन आपको बहुत अच्छे से याद रखने हैं, ये तीनों वाटर सॉल्युबल होते हैं, जिसकी वजह से हम इनको अल्कलीज के नाम से जानते हैं। याद हुआ, समझ में आ गई बात? सारे मेटल ऑक्साइड और मेटल हाइड्रोक्साइड नो डाउट आपके बेस के काम करेंगे, वो बेस होंगे, बट जरूरी नहीं है, है ना, बट जरूरी नहीं है जो अल्कलीज होंगे, अच्छा सॉरी, जितने भी आपके पास मतलब अल्कलीज होंगे वही वाटर सॉल्युबल होंगे, सारे के सारे बेस वाटर सॉल्युबल नहीं होंगे, चीजों को समझिए, ठीक है ना। तो अभी मैंने आपको एक एग्जांपल दे दिया सोडियम हाइड्रोक्साइड का, ये वाला, दूसरा एग्जांपल दे दिया पोटेशियम हाइड्रोक्साइड का, और तीसरा दे दिया अमोनियम हाइड्रोक्साइड का। तो ध्यान रखिएगा ये वाटर सॉल्युबल होते हैं, जिसकी वजह से हम इनको अल्कलीज के नाम से जानते हैं। याद हो गया होगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे एक नोट डालकर एक लाइन लिखी है, इसको समझिएगा अच्छे से। ऑल अल्कलीज आर बेस, क्योंकि हमें पता है जितने भी बेस होते हैं उसी में से अल्कलीज निकल कर आते हैं, समझ रहे हो। लेकिन all bases are not alkalis, लेकिन सारे बेस को आप अल्कलीज नहीं कह सकते ना, जो सॉल्युबल होते हैं, वाटर सॉल्युबल होते हैं, हम अल्कलीज सिर्फ उसी को कहते हैं, सारे बेसिस को नहीं कह सकते। गॉट इट। चलिए अब हम कुछ क्लासिफिकेशन कर लेते हैं। पहला है on the basis of strength, है ना, कितनी ज्यादा स्ट्रेंथ है, मतलब कॉन्सेंट्रेशन जैसी चीजें आप कह सकते हैं, ठीक है ना। कॉन्सेंट्रेशन के बेस पे अलग क्लासिफिकेशन देखने को मिल जाएगा आपको। फिलहाल आप देखिए स्ट्रेंथ किसमें कितनी ज्यादा पावर है, ऐसा समझ लीजिए, मतलब जिसमें जितना ज्यादा ओ एच नेगेटिव के जो, अ, कॉन्सेंट्रेशन देखने को मिलेगा, स्ट्रेंथ उसकी सबसे ज्यादा होने वाली है। तो स्ट्रॉन्ग बेसिस की जब हम बात करते हैं तो उसमें आता है जो है ना। देखिए यहाँ पे क्या लिखा, bases which undergo complete dissociation producing या high concentration of hydroxyl ion. Hydroxy, hydroxyl ion है क्या आपके पास, तो ओ एच माइनस है, ठीक है ना। In aqueous solution are called strong bases. देखिए स्ट्रॉन्ग बेसिस वो होते हैं अगर हम उसको किसी भी तरह से एक्वस के फॉर्म में डाल दिया, कहने का मतलब पानी में डाल दिया, वाटर में डाल दिया, तो वो हाइड्रोक्सिल आयंस बहुत ज्यादा अमाउंट में रिलीज करेंगे हाई कॉन्सेंट्रेशन में, और उसी को हम स्ट्रॉन्ग बेस के नाम से जानेंगे। एग्जाम्पल है आपके पास sodium hydroxide, potassium hydroxide, lithium hydroxide. देखिए जो रिएक्टिव मेटल्स होते हैं ना, रिएक्टिव मेटल्स ध्यान रखिएगा, रिएक्टिव मेटल्स जो होते हैं अगर आप उसके हाइड्रोक्साइड्स की बात करेंगे, आप उनके हाइड्रोक्साइड्स की बात करेंगे, वो जनरली, ठीक है ना, आपको क्या देखने को मिलेंगे, स्ट्रॉन्ग के कैटेगरी में फॉल करते हैं। गॉट it, इतनी बात समझ में आ गई होगी, डन है, ठीक है। वहीं पे आपके पास वीक बेसिस क्या होंगे, जो कंप्लीटली डिसोसिएशन नहीं होंगे। कंप्लीटली डिसोसिएशन का मतलब समझिए, जैसे मैंने बोला कि ये स्ट्रॉन्ग है, तो स्ट्रॉन्ग को जब मैं, अ, सोडियम हाइड्रोक्साइड को एक्वस के फॉर्म में लाऊँगा, मतलब पानी में डालूँगा, तो ये अपने आयंस में कंप्लीटली टूट जाएँगे, Na प्लस और ओ एच माइनस में डिसोसिएट हो जाएँगे। यहाँ तक बात समझ में आई, डन है, ठीक है, ओके। अब देखिए वीक बेसिस का मतलब है पार्शियल डिसोसिएशन, मतलब पूरी तरह से नहीं टूटेंगे। मान लीजिए आपने 10 मोल डाला तो, अ, स्ट्रॉन्ग के केस में पूरे 10 के 10 मोल डिसोसिएट हो जाएँगे, टूट जाएँगे अपने आयंस में। बट, बट, बट जब वीक बेस की बात करेंगे तो पूरी तरह वो नहीं टूटते हैं। पहले 10 मोल्स में से 2 मोल टूटा, फिर और पानी डाला आपने, वाटर डाला उसमें तो और थोड़ा सा टूटा, और पानी डाला तो और थोड़ा सा टूटा, और इस तरह करते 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 फिर टूटता है वो, ठीक है, ओके। अब बात करते हैं यहाँ पे एग्जाम्पल इसके, ammonium hydroxide, calcium hydroxide, magnesium hydroxide, etcetera etcetera etcetera. तो देखिए यहाँ पे रिएक्टिव मेटल्स तो मैंने बोल दिया, लेकिन ध्यान रखिएगा ये भी थोड़े बहुत रिएक्टिव मेटल्स में आते हैं, कैल्शियम मैग्नीशियम। तो इसका मतलब थोड़ा सा, अ, ध्यान से आपको याद रखने की जरूरत है कि सोडियम पोटेशियम सबसे टॉप में बैठते हैं, लिथियम, तो ये कुछ ज़्यादा ही हाईली रिएक्टिव, बहुत ही ज़्यादा रिएक्टिव है, है ना। इवन आप अगर आप इसको ओपन एयर में रखते हैं तो ऑक्सीजन के साथ भी रिएक्ट कर लेते हैं, जिसकी वजह से, अ, ये स्ट्रॉन्ग बेसिस का एग्जाम्पल बन जाते हैं। बट ये वाले आपके पास जो है वो थोड़े से वीक बेस के एग्जाम्पल में फॉल करते हैं। हालाँकि मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड भी कहीं ना कहीं एक अच्छा खासा थोड़ा सा बेस के कैटेगरी में ज़्यादा ही फॉल करता है, बट फिलहाल इसको हमने वीक में रख रखा है क्योंकि थोड़ा सा इनसे, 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 इनसे थोड़ा सा लोअर कैटेगरी में फॉल करता है, ठीक है। अब हमारे पास classification on the basis of acidity. देखिए जब हम बात कर रहे थे एसिड की तो वहां पे हमने बात की थी बेसिसिटी की। देखिए सबसे पहले आप एसिड वाली प्लीज वीडियो जाकर देख लीजिए ताकि एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग आपको मिले और यहाँ पे जो भी चीज़ें मैं आपको समझाऊं अच्छे तरीके से समझ में आ जाए।
तो मोनो एसिडिक हम उसको बोलेंगे जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड, ये कितने OH नेगेटिव को रिलीज करेगा तो एक करेगा, तो इसीलिए मोनो एसिडिक हो गया। डाइबेसिक का मतलब क्या हो गया आपके पास कि कितने OH नेगेटिव को आपके पास रिलीज करने वाला है। तो यहाँ पे ले लो भाई, हम क्या ले लेंगे एग्जाम्पल, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है ना, ये दो OH को रिलीज करेगा। देखिए एग्जाम्पल मैंने लिख भी दिया, लिख भी दिया, और ये ट्राई वाले यहाँ पे आ गया आपके पास। समझ में आ रही है बात, डन है। आपको ध्यान रखना जब एसिड होता है तो उसके बेसिसिटी की बात करते हैं, लेकिन जब एसिड ये बेस होता है, ठीक है ना, बेसिस से ये तो अलग ही टर्म है, जब आपके पास बेस होता है तो उसमें हम एसिडिटी की बात करते हैं, ठीक है ना। और बेसिसिटी का मतलब कितने H प्लस रिलीज होंगे, या फिर एच थ्री ओ पॉजिटिव बोलिए हाइड्रोनियम आयन, और एसिडिटी का मतलब कितने OH माइनस रिलीज होंगे। गॉट इट। अगला कॉन्सेंट्रेशन के बेस पे तो हाईली कॉन्सेंट्रेशन और मतलब कॉन्सेंट्रेटेड बेस और एक डाइल्यूट बेस देखने को मिलेगा। सॉल्यूशन की बात करेंगे यहाँ पे हम, तो solution that contains high percentage of base, जिसके पास बेस ज्यादा होंगे, जैसे बेस ज्यादा हो गया वाटर कम हो गया, तो इस केस में हम बोलेंगे वो स्ट्रॉन्ग बेस है, कॉन्सेंट्रेटेड बेस है। समझ में आ रही है, बेस की क्वांटिटी ज्यादा है। मान लेते हैं यहाँ पे एक हमने सॉल्यूशन तैयार किया, हमने यहाँ पे एक सॉल्यूशन तैयार किया है और इस वाले सॉल्यूशन में हमने माना एक कोई सा भी बेस ले लो, लेट्स से सोडियम हाइड्रोक्साइड है, वो 20 एम एल है, कितना है, 20 एम एल है, और हमने बोला कि इसी में वाटर की क्वांटिटी भी हमने मिक्स कर रखा है जो कि सिर्फ 5 एम एल है, तो ये वाला जो कंडीशन बनेगा वो एक तरीके से स्ट्रॉन्ग का केस बन जाएगा, ठीक है ना, बोले तो कॉन्सेंट्रेटेड बेस। और डाइल्यूट का मतलब पानी का अमाउंट ज्यादा कर दीजिए, वाटर अमाउंट ज्यादा कर दीजिए और बेस कम कर दीजिए, इसी का ठीक उल्टा ऑपोजिट। गॉट इट, ठीक है। चलिए अब हम प्रिपरेशन पे आ जाते हैं, कैसे कैसे प्रिपेयर करवा सकते हैं। तो आप डायरेक्ट कॉम्बिनेशन करा सकते हैं मेटल का ऑक्सीजन के साथ, तो मेटल ऑक्साइड मिलेगा, और आपको बता ही दिया मेटल ऑक्साइड क्या होते हैं, बेस होते हैं, और ये आपका बेस तैयार है। तो अभी आपका फोकस होना चाहिए कि एरो के बाद हमें बेस मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, मतलब आपको दो चीजों पे फोकस करनी है, एक तो आपके पास मेटल ऑक्साइड पे जो कि बेस होते हैं, और दूसरा आपके पास मेटल हाइड्रोक्साइड्स पे। दूसरा आपके पास किसको, किस पे फोकस करनी है, मेटल हाइड्रोक्साइड्स पे। तो ये दोनों ही आपको मिल रहे हैं, तो मतलब आप बेस की प्रिपरेशन कर रहे हैं। दूसरा आपके पास action of water on soluble metallic oxide, कुछ ऐसे भी मेटेलिक ऑक्साइड्स होते हैं जो वाटर सॉल्यूबल होते हैं, तो अगर उसको हम पानी में डाल देते हैं तो हमें हाइड्रोक्साइड मिल जाता है, वो एक अच्छी बात है। तो पोटेशियम ऑक्साइड हो गया, सोडियम ऑक्साइड हो गया, कैल्शियम ऑक्साइड हो गया, इनको अगर आप पानी में डाल देते हैं तो आपको हाइड्रोक्साइड्स उनके कोरेस्पॉन्डिंगली हाइड्रोक्साइड्स मिल जाते हैं, जिसकी वजह से हमें प्रिपरेशन में हेल्प मिलती है और मजा सा आ जाता है, हमें बेस जो है वो निकल कर मिल जाता है, ठीक है। कहीं ना कहीं आपने बेस से ही बेस को बनाया है यहाँ पे, समझ में आ रही है बात, यहाँ पे कहीं ना कहीं यहाँ पे आपने बेस से ही बेस को बनाया, तो ये एक ठीक है, तो ऑक्साइड से हाइड्रोक्साइड बनाया है, ये चीज समझ लीजिएगा।
अगला आपके पास action of water on ammonia. अगर आपने अमोनिया में, समझ में आ रही है बात, एक अमोनिया में पानी डाल दिया या फिर पानी में अमोनिया डलवा दिया तो अमोनियम हाइड्रोक्साइड मिल जाएगा, जो कि एक वीक बेस का एग्जाम्पल अभी बताया था मैंने आप लोगों को। समझ में आ रही है बात? तो हमें बेस जो है वो मिल गया, खत्म बात। अच्छा, अगला आपके पास action of water on metals. अगर आप मेटल्स में पानी डाल देते हो, चीजों को समझिएगा, मेटल्स में पानी डाल देते हो तो आपको हाइड्रोक्साइड मिलेगा, साथ में एक एक्स्ट्रा चीज है हाइड्रोजन गैस लिबरेट होती है, ठीक है ना, ध्यान रखेगा। तो देखिए हाइड्रोक्साइड की प्रिपरेशन हो गई, खत्म बात। दूसरी चीज ध्यान रखिएगा, जिंक हो गया और आयरन हो गया, ये कोल्ड वाटर के साथ रिएक्ट नहीं करते, ये तो ये नॉर्मल कोल्ड वाटर है आपके पास, नॉर्मल वाटर है, ठीक है ना। लेकिन जब आप जिंक और आयरन की बात करते हो तो नॉर्मल वाटर के साथ रिएक्शन अच्छे से नहीं दिखाता है, जिसकी वजह से हम उनके साथ स्टीम बोले तो भाप, समझ में आ रही है बात, थोड़ा सा गर्म पानी वाला जो स्टीम होता है उसके साथ रिएक्शन कराते हैं, तब जाकर जिंक ऑक्साइड के साथ हाइड्रोजन गैस रिलीज होता है। ध्यान समझिएगा, यहाँ पे हाइड्रोक्साइड बना रहा है जब कोल्ड वाटर के साथ रिएक्ट कर रहा है, but in case of zinc and iron यही एक्सेप्शनल केस होते थे और यही चीजों को आपको याद रखने की जरूरत है। इधर हाइड्रोक्साइड बन रहा था बट इधर ऑक्साइड बनता है, हाइड्रोजन गैस दोनों केस में रिलीज होता है। समझ में आ रही होगी बात? अब देखिए प्रेसिपिटेशन ऑफ मेटल हाइड्रोक्साइड्स का मतलब ये है कि हमने मेटल हाइड्रोक्साइड्स का यूज किया और प्रेसिपिटेट बना लिया। तो अब कैसे होता है, देखिए कॉपर सल्फेट लिया हमने, सोडियम हाइड्रोक्साइड लिया हमने, तो यहाँ पे कॉपर हाइड्रो, ये डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन याद कीजिए और कुछ नहीं, ठीक है ना, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, और ये आपको नाइन्थ में करवा दिया था केमिकल रिएक्शन वाले चैप्टर में। तो अपने आयंस को सल्फेट और हाइड्रोक्साइड ये एक्सचेंज कर लेंगे, ये इसके साथ चला जाएगा और ये सोडियम के साथ चला जाएगा, तो सोडियम सल्फेट बाहर हो जाएगा और कॉपर हाइड्रोक्साइड आपको बनता हुआ दिख जाएगा। How to make chemical formula आपको नाइन्थ में सिखा दिया था, तो कॉपर हाइड्रोक्साइड कैसे बना है वो ध्यान समझिएगा, ठीक है। क्रॉस करके जो फॉर्मूला बनाते थे वही, कुछ अलग नहीं। फिर से वही बिल्कुल सेम एग्जाम्पल है, तो आपकी बार यहाँ पे आयरन हाइड्रोक्साइड देखने को मिल जाएगा, सोडियम सल्फेट अगेन बाहर हो गया, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। नेक्स्ट आपके पास thermal decomposition of carbonates and nitrates. कहने का मतलब ये है कि अगर आपके पास कोई कार्बोनेट्स है उसमें आपने थर्मल डिकम्पोजिशन करा दिया। थर्मल डिकम्पोजिशन का मतलब क्या होता था, डिकम्पोजिशन रिएक्शन याद कीजिए, जिसमें हम आ, किसी भी तरीके से एक रिएक्टेंट को, रिएक्टेंट आपके पास एक होता था उसके प्रोडक्ट में तोड़ देते थे, या तो दो या तो तीन या फिर उससे भी ज्यादा प्रोडक्ट में आपके पास आ जाता था। और तोड़ने के लिए आपके पास तीन तरीके होते थे, एक बार आप हीट दे देते थे, एक बार आप सनलाइट दे देते थे और एक बार आप करंट दे देते थे। ये तीन तरीके थे डिकम्पोजिशन रिएक्शन के। बट फिलहाल हमें बात करनी है थर्मल डिकम्पोजिशन की। थर्मल डिकम्पोजिशन का मतलब होता है आपने हीट से तोड़ा है, मतलब हीट से तोड़ा है एक रिएक्टेंट को दो या दो से ज्यादा प्रोडक्ट में। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो कार्बोनेट है, अगर आपने कार्बोनेट पे हीट दे दिया, ये डेल्टा सिंबल कहते हैं, हीट को रिप्रेजेंट करते हैं, आपने हीट दिया तो कॉपर ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट हो जाता है। तो देखिए हमें मिल गया ना कॉपर ऑक्साइड, और कॉपर ऑक्साइड है क्या, एक बेस है। समझ में आ गई इतनी बात, डन है, ठीक है। और हम कर, क्या करवा रहे हैं, प्रिपरेशन ही तो करवा रहे हैं, इन्हीं चीजों की तो हमें जरूरत है। अच्छा सिर्फ इतना ही नहीं, अगर आपने कार्बोनेट्स के साथ साथ नाइट्रेट्स के साथ भी ऐसा किया तो जैसे कि ये रहा आपके पास कॉपर नाइट्रेट लिया, हीट करा, आपको कॉपर ऑक्साइड अगेन मिल गया। These are the side products. समझ में आ रही है ना? तो मेन चीज हमारा ये बनाना था, वो हमें मिलकर तैयार मिल, मतलब तैयार होकर मिल चुका है। समझ में आ गई बात इतनी? डन है। चलिए अब कुछ फिजिकल प्रॉपर्टीज पे नजर मार लेते हैं, थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा। तो पहले बता दिया बेसिस का जो टेस्ट होता है वो थोड़ा बिटर होता है। समझ में आ गई बात? ये सोपी टू फील होता है, मतलब फिसलता है, हाथ में लीजिएगा ना तो फिसलेगा, जैसे साप वो साबुन जैसा बिल्कुल, ठीक है ना। सोपी टू फील मतलब साबुन जैसा फील होता है, फिसलता है हाथ से, ठीक है ना। कुछ कॉस्टिक अल्कलीज होते हैं, जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड हो गया, कॉस्टिक सोडा के नाम से ही जाना जाता है बेसिकली, और दूसरा पोटेशियम हाइड्रोक्साइड जो क्या होते हैं, हाईली कोरोजिव होते हैं, है ना, मतलब ये कोरोड कर देता है जंग वंग लगाने के टाइप में समथिंग। तो they react with fat and oil in the skin. तो अगर ये स्किन के साथ कांटेक्ट में आता है तो वो फैट के साथ साथ ऑयल के साथ भी ये रिएक्ट कर लेते हैं, और ये, ये और यही रीजन है कि इनको हम साबुन, सर्फ, डिटर्जेंट वगैरह में भी यूज करते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट आपके पास सिमिलर टू एसिड, आपको पहले पता है एसिड्स की जो एक प्रॉपर्टी होती थी वो क्या होती थी, जब हम उसको पानी में डालते थे, मतलब एक्वस के फॉर्म में होता था, तो वो कंडक्ट करता था इलेक्ट्रिसिटी को। सेम, बिल्कुल सेम यहाँ पे भी सॉल्यूशन अगर बेस तैयार करते हैं तो 100% वो भी इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करता है। समझ में आ गई बात, कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी। अच्छा, नेक्स्ट है कुछ लिटमस पेपर वगैरह को टर्न्स करते थे इनकी प्रॉपर्टीज के हिसाब से। तो याद कीजिए वहां पे ब्लू लिटमस पेपर को रेड में कन्वर्ट करता था जब हम बात करते थे किसकी, एसिड की। तो यहाँ पे क्या है अब, अब की, अब की बार आपके पास यहाँ पे बिल्कुल उल्टा है, समझ में आ रही है ना। अब की बार यहाँ पे रेड लिटमस पेपर होगा और वो ब्लू में कन्वर्ट कर देगा। तो सर अगर हमने ब्लू में डाल दिया तो क्या होगा, ध्यान रखेगा नो इफेक्ट। समझ में आ गई बात इतनी, डन है, ठीक है। चलिए मिथाइल ऑरेंज यहाँ पे किस में कन्वर्ट करता है, येलो में, और वहां पे किस में कन्वर्ट करता था, एसिड में, कलरलेस में, ध्यान से बिल्कुल, ठीक है ना। नेक्स्ट है फिनोल्थेलिन, फिनोल्थेलिन यहाँ पे कन्वर्ट करता है पिंक में, और वहां पे जहां तक मुझे याद है आ, शायद कलरलेस होता था, ठीक है ना। तो ये चीजें थोड़ी सी आप लोगों के लिए याद करने वाली हैं, तो याद एक बार ट्रिक बनाकर याद कीजिएगा अपने हिसाब से, गॉट it. चलिए लास्ट टॉपिक पे आ जाते हैं जिसका नाम है केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ बेसिस। अब देखिए केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ बेसिस में सबसे पहला है एसिड और बेस रिएक्ट करते हैं तो क्या मिलता है आपको, सॉल्ट और वाटर। एसिड वाले वीडियो से ही आपको ये बताते हुए आ रहा हूं, ठीक है। अगर आपने पास करवा दिया हाइड्रोक्साइड्स में से कार्बन डाइऑक्साइड तो आपको कार्बोनेट मिल जाता है। ध्यान समझिएगा, अब यहाँ पे हम प्रिपरेशन नहीं करवा रहे हैं कि कहीं यहाँ पे एरो के बाद इधर ढूंढते फिरो कि भैया हमारा हाइड्रोक्साइड कहाँ है, हमारा मेटल ऑक्साइड कहाँ है, नहीं, आपको बेस नहीं मिलेगा। मैं अब बेस का रिएक्शन करवा रहा हूँ अलग अलग के साथ। बेस का रिएक्शन करवाया एसिड के साथ, यहाँ पे बेस का रिएक्शन करवाऊँगा कार्बन डाइऑक्साइड के साथ तो कार्बोनेट मिल जाएगा और वाटर। उसी तरह से यहाँ पे बेस का रिएक्शन आपस में करवा, ये वाला बेस का रिएक्शन करवा रहे हैं किसके साथ, एमोनियम क्लोराइड के साथ, तो हमें सॉल्ट वाटर के साथ साथ एमोनिया गैस मिल रहा है। ये एक सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, ध्यान समझिएगा। एमोनिया गैस की प्रिपरेशन हम इससे करवा सकते हैं। अच्छा, डबल डिकम्पोजिशन रिएक्शन या फिर जो इसको हम प्रीसिपिटेशन रिएक्शन भी नाम से जानते थे, तो जिंक सल्फेट सोडियम हाइड्रोक्साइड ये भी ऊपर बता ही दिया था हमने, ठीक है ना, प्रिपरेशन में भी, ठीक है ना। तो ये प्रिसिपिटेट बनाने वाली कहानी है और कुछ अलग नहीं है। और लास्ट एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट समझिएगा, amphoteric behaviour of some bases, मतलब कुछ ऐसे बेस है हमारे पास जो एम्फोटेरिक नेचर के होते हैं, और एम्फोटेरिक नेचर के मतलब है ऐसे सब्सटेंसेस जो एसिड की तरह भी बिहेव करते हैं और बेस की तरह भी बिहेव करते हैं, उनको हम एम्फोटेरिक बेस के नाम से जानते हैं। तो याद रखिएगा एल्युमिनियम का, जिंक का और लेड का, ठीक है ना। तो एल्युमिनियम का जैसे एल्युमिनियम ऑक्साइड हो गया A L two O three, या फिर एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड हो गया A L O H thrice, ये दोनों ही आपके पास, ठीक है ना, यहाँ पे लिख दिया ना। अच्छा सॉरी, ऑक्साइड्स की बात नहीं कर रहे हैं, हाइड्रोक्साइड्स की बात कर रहे हैं, तो ऑक्साइड को छोड़ दीजिए और हाइड्रोक्साइड्स की बात करते हैं। मतलब एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड्स की बात करते हैं तो वो आपके पास क्या है रहेंगे, आपके पास एक एम्फोटेरिक, यस एम्फोटेरिक बेस का काम करने वाला है। जिंक हाइड्रोक्साइड की बात करेंगे तो वो भी एक एम्फोटेरिक बेस की बात करेंगे। और लेड, पीवी मतलब लेड होता है, तो लेड के अगर हम हाइड्रोक्साइड्स की बात करते हैं तो वो भी आपके पास एक एम्फोटेरिक बेस का एग्जाम्पल देखने को मिलना है। अब आपको पता है कि जितने भी एम्फोटेरिक होते हैं वो एसिड के भी प्रॉपर्टीज को शो करते हैं और बेस के भी प्रॉपर्टीज को शो करते हैं, पहले भी बताया हुआ है आपको। तो ध्यान रखिएगा ये एसिड के साथ साथ बेस के साथ भी रिएक्ट करेंगे, है ना। जब वो बेस के साथ रिएक्ट करेंगे तो खुद एसिड की तरह रिएक्ट करेंगे, और जब एसिड के साथ रिएक्ट करेंगे तो वो खुद बेस की तरह रिएक्ट करेंगे, ठीक है ना। इनके पास दोनों प्रॉपर्टी है। जैसे कि देखिए हमने आपके लिए यहाँ पे एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड को लिया है, मैं यहाँ पे एसिड के साथ रिएक्ट करवा रहा हूँ, तो यहाँ पे एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड बेस की तरह रिएक्ट करेगा, तो acid base react करवाएँगे तो सॉल्ट और वाटर मिल जाएगा। ठीक उसी प्रकार से ये क्या है हमारे पास सोडियम हाइड्रोक्साइड बेस है, तो यहाँ पे ये जो एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड होगा वो एक एसिड की तरह बिहेव करेगा और फिर से acid base react करेंगे तो सॉल्ट और वाटर मिलेगा। इस सॉल्ट का नाम होता है सोडियम एल्यूमिनेट। जिंक के साथ करेंगे तो वो क्या नाम है इसका, यार यहाँ पे NaOH डाल दिया, जैसे ऐसे जैसे जिंक हो गया, हाइड्रोक्साइड हो गया और मान लीजिए सोडियम OH डाल दिया, तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, यहाँ पे H2O तो निकल कर आएगा ही आएगा, तो सोडियम जिंकेट का एग्जाम्पल आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। शायद यहाँ पे टू आता है, देख लीजिएगा एक बार सोडियम जिंकेट का प्रॉपर तरीके से फॉर्मूले। तो कुछ इस तरह की जो कहानी है वो आपको देखने को मिलेगा।
ठीक है ना, सोडियम जिंकेट। और अगला होता है लेड के साथ होता है तो लेड प्लम्बेट के नाम से जाना जाता है उसको। लेड के केस में क्या कहते हैं, प्लम्बेट कहते हैं। क्या इतनी बात समझ में आ गई? डन है। और यहाँ पे देखते ही देखते हमने बेस वाले पोर्शन को कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आप सभी को समझ में आ गया होगा, और अगर ऐसा है तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए। साथ ही अगर आप इस चैनल पे एक नए स्टूडेंट है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, प्रैक्टिस करते रहिएगा। जय हिंद।